सो हे गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रश्नावली एक दशमलव चार एनसीईआरटी मैथ कक्षा दसवीं गणित पूरी खत्म करने वाले हैं एक ही वीडियो में, ठीक है। लेकिन सवाल बताने से पहले, प्रश्नावली सॉल्व कराने से पहले हम आपको कॉन्सेप्ट बताना चाहते हैं, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि ये दशमलव प्रसार क्या होता है, शांत क्या होता है, अशांत क्या होता है, ये आवृत्ति क्या होता है, अनावर्ती क्या होता है, ठीक है। आप भला ही इसको जानते हो, लेकिन एक बार जरूर देख लीजिए, हम इस प्रकार से आपको बताएंगे, क्योंकि जो आपके अशांत अशांत आवृत्ति अनावर्ती में जो एग्जाम्पल होते हैं उनमें परमेय और अपरमेय बताना उन एग्जाम्पलों को देखकर बहुत ही ज़्यादा कठिन हो जाता है, ठीक है। आपको तो पता है ये कि उन परमेय संख्या मतलब जो परमेय संख्या होती हैं जिन्हें हम पी बटे क्यू के रूप में लिख सकते हैं और जिन्हें हम नहीं लिख सकते वो अपरमेय संख्या है। लेकिन हम आपको यहाँ पे एग्जाम्पल में जो आपका ढूंढना होता है परमेय अपरमेय कौन है उस तरीके से आपको बताएंगे, क्योंकि रियलिटी में जानना और फॉर्मेलिटी में जानना बहुत अंतर होता है भाई साहब। तो आपको बताएंगे आपका कॉन्सेप्ट, क्योंकि कॉन्सेप्ट इज पावर। तो यहाँ पर देखेंगे दशमलव प्रसार। अब ये दशमलव प्रसार होता क्या है आखिरकार, जैसे एक देख सकते हैं एग्जाम्पल दो बटे चार और दो बटे छः। अगर अपन इसका दशमलव प्रसार निकालेंगे तो किस प्रकार से निकालेंगे, आप यहाँ पे चार का भाग देंगे दो में, ऐसा ही करते हैं ना, भाग नहीं जाएगा, जीरो दशमलव लगाएंगे, यहाँ पर जीरो आ जाएगा तो चार पंचे बीस, ठीक है, यहाँ पर आ जाएगा आपका जीरो। तो ये कहलाता है आपका दशमलव प्रसार जीरो दशमलव पाँच। अब इस वाले का निकालते हैं दशमलव प्रसार तो क्या होगा, इस प्रकार से आप क्या करेंगे, भाग देंगे, देंगे ना तो भाग देंगे तो यहाँ पर आएगा छः तीक अठारह, फिर आपका दो बचेगा, फिर यहाँ पे आप तीन है ये, फिर आप यहाँ पे जीरो उतारेंगे तो फिर आ जाएगा छः तीक अठारह, फिर आपका दो आएगा, फिर आप यहाँ पर देंगे तीन बार में, ठीक है, यहाँ पे फिर आएगा, फिर यहाँ पे चलता ही जाएगा, ठीक है, यहाँ पे डॉट डॉट लग जाएगा। ये आपका दशमलव प्रसार है, ये भी आपका दशमलव प्रसार है। तो इसको आप समझ गए होंगे कि दशमलव प्रसार कैसे किया जाता है, बिल्कुल सिंपल तरीके से। तो यहाँ पर अब हम समझेंगे कि जो दशमलव प्रसार है वो आपका वो कितने प्रकार का होता है आखिरकार, ठीक है। तो वो आपका दो प्रकार का होता है, शांत और अशांत। अब शांत संख्याएं किसे कहते हैं, ऐसी परिमेय संख्याएं जिनका भाग देने पर कुछ पद कटने के बाद शेषफल जीरो आ जाए। कहने का मतलब ये है, अभी हमने एग्जाम्पल लिया था दो बटे चार, ठीक है, तो हमने कैसे इसको सॉल्व किया था, इस प्रकार से सॉल्व किया था आपके सामने अभी अभी, है ना, इस प्रकार से सॉल्व किया था, किया था ना, तो आपका ये आंसर हो गया। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कुछ पद कटने के बाद शेषफल जीरो आ गया, ठीक है। और जैसे ये एग्जाम्पल लिया था ना हमने दो बटे छः, इसमें जीरो नहीं आ रहा था, शेषफल कटता ही जा रहा था इस प्रकार से, तो ये आपका क्या आएगा, शांत में नहीं आएगा, ठीक है। इस प्रकार के एग्जाम्पल आपके शांत में आएंगे। जैसे पहला एग्जाम्पल ही ले लो जीरो दशमलव पाँच, ठीक है। अब कई सारे हजारों करोड़ों गिनती नहीं है, बहुत होंगे शांत में एग्जाम्पल। कई एग्जाम्पल से आपको समझाते हैं, जैसे कि एक दशमलव एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। तीसरा एग्जाम्पल ले लो, जैसे कि तैंतालीस दशमलव एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ये हो गया। चौथा एग्जाम्पल ले लो। अब देखो आपको बता दिया जाए शांत का क्या मतलब कहलाता है, ठीक है, यानी कि चाहे जाए जितने पद तक जाए, चाहे हजारों लाखों पद तक जाएगा, जैसे यहाँ तक नौ तक गया शेषफल जीरो आ गया, हजारों तक जाएगा, लेकिन भाई साहब एक जगह शेषफल जीरो जरूर आएगा, ये हमेशा बिल्कुल याद रखना, ठीक है। तो यहाँ पर और एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे कि जीरो दशमलव चार तीन दो एक, ये आपका हो गया, यानी कि इनके पीछे इस प्रकार से डॉट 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 आपको लगा नहीं मिलेगा। या आप सोच सकते हैं कि आपको बार बार जानते हैं ना, बार क्या कहलाता है, या आप सोचें कि हमें इस प्रकार से देखने को मिल जाए जीरो दशमलव एक दो का बार, ये भी आपका शांत में नहीं आएगा, केवल एक दो ही आएगा, यानी कि भाग देने पर दो तक गया, शेषफल जीरो आ गया, ठीक है ना। आपका बार वाला जो आपका बार भी लगा रहेगा वो भी शांत नहीं है, जो डॉट डॉट लगा रहेगा वो भी शांत नहीं है। इस प्रकार के एग्जाम्पल शांत होते हैं और शांत संख्याएं हमेशा परिमेय संख्याएं होती हैं। कैसी होती हैं? परिमेय संख्याएं होती हैं। हमेशा शांत संख्याएं परिमेय होती हैं, लेकिन हमेशा परिमेय संख्याएं शांत नहीं होती हैं, ये हमेशा आपको याद रखना है। अब अशांत संख्याएं किसे कहते हैं? ऐसी परिमेय और अपरिमेय संख्याएं जिनका भाग देने पर कई पद तक कटने के बाद भी जीरो ना आए, यानी कि शेषफल जीरो ना आए, उन संख्याओं को अशांत संख्याएं कहते हैं। बिल्कुल सरल। कैसे? अभी हमने एग्जाम्पल लिया था दो बटे छः वाला, ये कटता ही जा रहा था तीन तीन के बेस में, जैसे कि जीरो दशमलव तीन तीन आपका इस प्रकार से आता ही जा रहा था, डॉट डॉट लग रहा था। सीधे सीधे सिंपल है, जिस संख्या में डॉट लगा हो या बार लगा हो वो संख्या अशांत संख्याएं कहलाती हैं। जैसे कि दूसरा एग्जाम्पल देखेंगे, जीरो दशमलव एक जीरो एक डबल जीरो एक ट्रिपल जीरो एक फोर्थ जीरो एक डॉट डॉट डॉट। और देखेंगे तीसरा एग्जाम्पल जीरो दशमलव चार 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 डॉट डॉट डॉट। चौथा एग्जाम्पल देखेंगे एक दशमलव एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ डॉट डॉट डॉट, ठीक है। पांचवा एग्जाम्पल देखेंगे तैंतालीस दशमलव एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, इसके ऊपर बार लगा है। आपने बार वाले भी तो देखे होंगे। तो भाई साहब जो आपका एक से लेकर नौ है वो बार बार रिपीट हो रहा है, पुनरावृत्ति हो रही है, इसलिए उन्हें बार लगा दिया। जैसे कि छठवां सवाल हो जाए, जैसे कि एक दशमलव एक दो एक दो एक दो एक दो डॉट डॉट डॉट, या अपन जैसे एक एक दो की हर बार पुनरावृत्ति हो रही है तो अपन इसे कैसे लिख सकते हैं? इस प्रकार से लिख सकते हैं ना, एक दशमलव एक दो का बार लिख सकते हैं ना। तो ये आपकी अशांत कहलाती हैं। और अशांत संख्या परिमेय भी हो सकती है और अपरमेय भी हो सकती है। अब हम कैसे पहचानेंगे कौन सी अशांत संख्या परिमेय है और कौन सी संख्या अपरिमेय है? तो आपको बता दिया जाए कि जो आपका ए, क्या है यहाँ पर अशांत है वो दो प्रकार का होता है। वो क्या होता है यहाँ पर आप देख सकते हैं। जो आपका अशांत है वो दो प्रकार का होता है, एक होता है अशांत आवृत्ति, एक होता है अशांत अशांत अनावर्ती अनावर्ती। ये होता है दो प्रकार का, ठीक है। अभी अशांत आवृत्ति क्या कहलाता है? ऐसी अशांत संख्याएं जिन दशमलव के बाद उनकी संख्या, मतलब जो दशमलव के बाद जो चीज आएगा उनकी पुनरावृत्ति होती है। जैसे ये पहला एग्जाम्पल ले लो, जैसे कि पहला एग्जाम्पल जीरो दशमलव तीन तीन की पुनरावृत्ति हो रही है ना, तो ये आपका अशांत आवृत्ति में आ जाएगा। दूसरा एग्जाम्पल देखेंगे, जैसे कि जीरो दशमलव चार चार इनकी पुनरावृत्ति हो रही है, या आप इस वाले को देख सकते हैं। तीसरा एग्जाम्पल तैंतालीस दशमलव एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, इसकी पुनरावृत्ति हो रही है। चौथा एग्जाम्पल देखेंगे कि जिसकी पुनरावृत्ति हो, जैसे कि एक दशमलव एक दो की पुनरावृत्ति हो रही है, बार एक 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 दो की पुनरावृत्ति हो रही है ना, तो यहाँ पर देख सकते हैं, मतलब कि अशांत आवृत्ति उनको कहते हैं जिनकी दशमलव के बाद पुनरावृत्ति हो उन संख्याओं की। जैसे कि एक से नौ है यहाँ पर, तो एक से नौ पुनरावृत्ति होगी, फिर होगी, फिर होगी, फिर होगी, और अलग कोई संख्या नहीं आएगी। उन संख्याओं को अशांत आवृत्ति संख्याएं कहते हैं और ये हमेशा परिमेय होती हैं। कैसी होती हैं? परिमेय होती हैं। तो अब आप पहचान जाएंगे ना कौन सी संख्या परिमेय है, कौन सी अपरिमेय है अशांत में। अब ये अशांत अनावर्ती क्या कहलाता है? ऐसी संख्याएं जिनका पुनरावृत्ति ना हो, क्या ना हो? पुनरावृत्ति ना हो। इस प्रकार से एक ही संख्या की या जैसे कई संख्या की पुनरावृत्ति हर बार ना हो। जैसे कि यहाँ पर एक एग्जाम्पल जे ले लो, दूसरा कैसा है यहाँ पर कि जीरो दशमलव एक जीरो, एक डबल जीरो, एक ट्रिपल जीरो, एक फोर्थ जीरो, एक डॉट डॉट डॉट। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक ही संख्या की पुनरावृत्ति नहीं हो रही है। देख सकते हैं यहाँ पर पुनरावृत्ति का कहने का मतलब ये नहीं है कि वह संख्या आ रही है बार बार। ये देखेंगे कि जैसे यहाँ पर देख सकते हैं कि जैसे एक दो एक दो, तो यहाँ पर देख सकते हैं जीरो आ तो रहा है हर बार, लेकिन इनकी क्वांटिटी यानी कि संख्या बढ़ती ही जा रही है जीरो की। यहाँ पे एक बार जीरो है, यहाँ पे दो बार है, फिर तीन बार है, चार बार है, तो इनकी पुनरावृत्ति नहीं हो रही है क्योंकि देख सकते हैं इनकी संख्या बढ़ती जा रही है। और यहाँ पर देखेंगे दूसरा एग्जाम्पल, जैसे कि एक दशमलव एक तीन, फिर एक डबल तीन, फिर एक ट्रिपल तीन, फिर एक फोर्थ तीन एक डॉट डॉट डॉट। तो यहाँ देख सकते हैं तीन की पुनरावृत्ति तो हो रही है लेकिन एक क्वांटिटी में नहीं हो रही है, बढ़ती ही जा रही है। तीन एक बार है, फिर दो बार है, फिर तीन बार है, चार बार, लेकिन ऐसा नहीं होगा यहाँ पर। ये यहाँ पर एक से जैसे नौ तक है तो फिर आएगा एक से नौ तक, फिर आएगा एक से नौ तक, और कुछ नहीं होगा, लेकिन इसमें क्वांटिटी बढ़ती ही जा रही है। तो ऐसी संख्या को अशांत अनावर्ती कहते हैं। तीसरा एग्जाम्पल यहाँ पर देख लेंगे और सरल, जैसे कि बहुत सारे एग्जाम्पल हमने आपके लिए लिख लिए थे, जैसे कि दो दशमलव एक छः और सात नौ एक चार डॉट डॉट डॉट। चौथा एग्जाम्पल देख लीजिए आप, क्योंकि हमने लिख लिए हैं कि आपको एग्जाम्पल से अच्छी तरह समझ में आ जाता है। एक दो तीन और फिर है एक चार दो डॉट डॉट डॉट, ठीक है। तो ये हमेशा अशांत आवृत्ति संख्या हमेशा अपरिमेय संख्याएं होती हैं। कैसी होती हैं? अपरिमेय संख्याएं होती हैं। तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बहुत अपन ने कॉन्सेप्ट क्लियर कर दिया है। तो अब हम क्या करते हैं, प्रश्नावली स्टार्ट करते हैं और आपको सिखाते हैं। तो हे गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने पहले क्वेश्चन के सवाल लिख लिए हैं, तीन और हैं वो इसके बाद सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने सवाल लिख लिए हैं। इनको सॉल्व करने के लिए इतना सरल तरीका है कि आप पहले देख लीजिए, तुरंत बन जाएंगे। मैंने पहले बताया था, बहुत ईजी है। देखो, अगर हमें शांत को सिद्ध करना है, यानी कि इस इनमें से कौन सा सवाल शांत है और कौन सा अशांत है, हम कैसे पता करेंगे, ये सबसे बड़ी चुनौती है अपने जीवन में। बता तो चुका हूँ, लेकिन इसमें थोड़ा और समझ लीजिए। तो देखो आपको क्या करना है, देखो अभी आपको समझ में आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, हर का गुणनखंड, हर का गुणनखंड, हर का गुणनखंड कहने का मतलब है जैसे तेरह बटे इकतीस पच्चीस, ऊपर रहता है अंश और नीचे रहता है हर, यानी कि इकतीस पच्चीस का हम गुणनखंड करेंगे तो अगर हमें गुणनखंड में दो की घात एन कुछ भी मिले तो वो शांत है, या पाँच की घात एन मिले तो भी शांत है, कॉमा लगा रहा हूँ। अगर दोनों एक साथ मिल जाएं, यानी कि आपका पाँच भी मिल जाए और दो भी मिल जाए तो भी शांत है। अन्यथा अगर दो के साथ आपका क्या मिल जाए, तीन मिल जाए, चार मिल जाए, पाँच मिल जाए, छः मिल जाए, पाँच ना मिले, पाँच छोड़कर, यानी कि दो और पाँच छोड़कर दो के संग कुछ भी मिल जाए तो वो अशांत हो जाता है। क्या हो जाता है? अशांत हो जाता है। तो ये वाला एग्जाम्पल यहाँ पर आएगा, ठीक है। तो इस कंडीशन में आपका क्या होगा, शांत। अब अशांत कैसे पहचानेंगे, जैसे आपका दो के साथ कोई अन्य संख्या है तो आपका ये अशांत हो जाएगा। जैसे पाँच के साथ कोई अन्य संख्या है तो भी आपका अशांत हो जाएगा। मान लीजिए वो दोनों हैं पहले तो इस प्रकार से, और उसके साथ संख्या जुड़ गई सात, तो भी आपका अशांत है, ठीक है। तो आप पहचान गए ना, अगर हमें उसके गुणनखंड में ये संख्याएं मिलती हैं तो वो शांत है, अन्यथा अगर इसके जो इसके साथ अगर इन दोनों को छोड़कर इसके साथ और कोई संख्या मिलती है तो वो अशांत है। तो इसको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्योंकि मैं यहाँ पे मिटा रहा हूँ। बकाया सब आपको क्वेश्चन में आपको समझ में आ जाएगा क्या मैंने ये लिखा था और आपको क्या समझना है, ठीक है। बहुत सरल है।
तो यहाँ पर हम समझेंगे क्या, पहला क्वेश्चन टिक लगा दे रहे हैं। तो पहला क्वेश्चन इतना विधिवत बताऊंगा कि आप नोट कॉपी में लिखते जाएं, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे आप हल, ठीक है, ये क्वेश्चन है आपका उतार लिया। फिर आपको यहाँ पर क्या लिखना है कि 31 और 25 यानी कि हर का गुणनखंड करने पर, गुणन, गुणनखंड करने पर, ये आपको इस प्रकार से लिख देना है। अब 31 और 25 का आप गुणनखंड करेंगे इस प्रकार से करेंगे ना, तो देखो ये आपका 3 से कटेगा क्या, 3 से नहीं कटेगा, ठीक है। तो आप कैसे काटेंगे, 5 से काटेंगे, तो पचहत्तर तीस इसमें एक हासिल जाएगी, तो पाँच दूनी दस और पचम पच्चीस। फिर आपका 5 से कटेगा तो पाँच कम पाँच, इसमें दो हासिल जाएगा, पाँच दूनी दस पचम पच्चीस। फिर आप यहाँ पर क्या देखेंगे, फिर 5 से कटेगा तो पाँच दूनी दस पचम पच्चीस, फिर आपसे 5 से काटेगा वो तो पचम पच्चीस, फिर 5 से काटेगा पाँच कम पाँच। तो आपको पता जब एक आ जाता है फिर काटा नहीं जाता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं पूरे गुणनखंड में 5 है, यानी कि ये शांत है। हमने क्या बताया था, केवल या 2 हो या केवल 5 हो तो शांत होता, अगर दोनों भी आ जाता, यहाँ पर 2 भी आ जाता तो भी शांत होता, लेकिन अगर यहाँ पे 3 आ जाता तो आपका शांत नहीं होता, ठीक है। ये हमने आपको बात बताई थी, तो इस चीज़ से आप समझ गए होंगे। तो ये आ गया। अब आपको क्या लिखना है यहाँ पर, कि यहाँ पर आपको लिखना है तेरह बटे इकतीस पच्चीस बराबर क्या आया है आपके यहाँ पर, तेरह बटे पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच, पाँच बार आया है ना। अगर, अगर सुनिए मेरी बात, सबसे ज़्यादा गलती बच्चे करते हैं, मास्टर की भी मैंने गलती देखी है। बहुत सारी यूट्यूब वीडियोस बच्चे देख रहे थे और मैंने देखा यार एक सवाल उनने गलत बता दिया। ऐसा नहीं है, मास्टर बहुत अच्छा है, एमएससी बीएड ईएड सब कुछ है भाई साहब, लेकिन गलती से इंसानी से होती है ना, लेकिन उनने गलत बताया था, इसलिए मेरे दिल में बहुत बुरा लगा। उनने गलत बताया। उनने क्या बताया कि काटना नहीं सिखाया कि नीचे वाली संख्या को ऊपर से काट सकते हैं। जैसे अगर 5 से 13 कटता ना तो हम काटते, लेकिन नहीं कट रहा है इसलिए नहीं काट रहे हैं, अगर कटता तो आप काटना, ठीक है। तो यहाँ पर आपका क्या आएगा, आता लगा के आप लिखेंगे तो शांत तो है, ये कैसे लिखेंगे शांत, वो देखो यहाँ पर लिखेंगे आप, जो आपका 31 25 है वो किस रूप का है, 5 की घात 5 है ना, 5 बार है ना, यानी कि 5 की घात एन के रूप का है, एन के रूप का होने के कारण, होने के कारण यह संख्या यह संख्या कैसी होगी? शांत होगी। ये आपको लिखना है, पूरे पूरे नंबर मिलेंगे भाई साहब, इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं, ठीक है। तो इसको अपन क्या करते हैं, मिटा लेते हैं। यहाँ पर हम आपको बताएंगे अब दूसरा क्वेश्चन क्या है, सत्रह बटे आठ। तो आपको क्या लिखना है, आठ, यानी कि हर का गुणनखंड करने पर। इस प्रकार से अब आप लिख लीजिए क्योंकि बहुत बड़ी वीडियो हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे अब आप आठ का गुणनखंड करेंगे तो दो चौको आठ, दो दूनी चार और दो कम दो, ठीक है। यहाँ पर केवल दो दो आ रहा है तो आप समझ गए ना कि ये शांत है, तो कैसे लिखेंगे, सत्रह बटे आठ बराबर सत्रह बटे दो गुणे दो गुणे दो। अब कट रहा है क्या, दो से सत्रह नहीं कट रहा है तो नहीं काटना है। फिर आपको यहाँ पर क्या लिखना है, आठ बराबर, आपका आठ किस प्रकार है, दो की घात तीन, यानी कि दो की घात एन के रूप का होने के कारण, होने के कारण यह संख्या कैसी होगी, शांत होगी, ठीक है। ये आप इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसको अपन क्या करते हैं, मिटाते हैं और अगला बताते हैं, ठीक है। देखो बहुत सिंपल है, देखो आप कितने आपको सरल लग रहे होंगे, हमें पता है आपको सरल लग रहे होंगे, डेफिनेटली सरल लग रहे होंगे। अब ये वाला बताएंगे आपको क्या है, चौंसठ बटे चार सौ पचपन। तो आप यहाँ पर क्या लिखेंगे, चार सौ पचपन का यानी कि हर का गुणनखंड करने पर। तो यहाँ पर आप जब आप चार सौ पचपन का गुणनखंड करेंगे तो क्या आएगा, देखो पहली बात ये दो से कटेगा नहीं कटेगा, तीन से कटेगा, तीन कम तीन इसमें जाएगा, तीन पाँच पंद्रह नहीं कटेगा, पाँच से ही कटेगा, तो पनम पैंतालीस, पाँच कम पाँच। अब यहाँ पे ये पाँच से भी नहीं कटेगा, सात से कटेगा, तो सात कम सात और दो बचेगा सौ इक्कीस हो जाएगा, तो सात ती इक्कीस, फिर यहाँ पे आएगा तेरह। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे पाँच तो है, लेकिन यहाँ पे सात में सात और तेरह भी तो है, तो ये अशांत हो जाएगा। केवल पाँच होता तो शांत होता, लेकिन पाँच के साथ और कोई संख्या जुड़ी है तो, तो आपका क्या हो जाएगा, अशांत हो जाएगा। लेकिन अभी आप यहाँ पर ही डायरेक्ट निश्चित नहीं करेंगे, कहाँ पर निश्चित करेंगे, देखो अभी आपको अच्छी तरह से समझाते हैं। यहाँ पर आप इस प्रकार से लिखते हैं ना हर बार, तो आपका किस प्रकार से है यहाँ पर चौंसठ बटे पाँच गुणे सात गुणे तेरह, ठीक है। क्या पाँच से सोलह कटता है? नहीं कटता है। क्या सात से सोलह कटता है? नहीं कटता है। तेरह से सोलह कटता है? नहीं कटता है। लेकिन अगर कटता, अगर ये सात से यहाँ पे कई संख्या होती, यहाँ पे मान लो सात होता और तेरह होता, ठीक है, तो आप तेरह से तेरह काट दे, सात से सात काट देते और यहाँ पे केवल पाँच बचता तो शांत हो जाता। क्या हो जाता? शांत हो जाता। यही चीज आपको यहाँ पर मैं समझाना चाहता था, जो आप यहाँ पे समझ चुके होंगे और, और कई सवालों में ऐसा है भी तो आप वहाँ पर समझ जाएंगे, लेकिन यहाँ फिलहाल ये अशांत है। तो यहाँ पर लिखेंगे अतः जो आपका यहाँ पे चार सौ पचपन है वो किस रूप का है, पाँच गुणे सात गुणे तेरह के रूप का होने के कारण, होने के कारण यह संख्या, यह संख्या कैसी है? अशांत आवृत्ति है या अनावसानी भी यहाँ पर दे सकता है एनसीईआरटी में, ठीक है। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अगला क्वेश्चन बताते हैं, हम बताएंगे आपको चौथा क्वेश्चन। अब देख सकते हैं चौथा क्वेश्चन है पंद्रह बटे सोलह सौ, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, सोलह सौ का यानी कि हर का गुणनखंड करने पर, तो सोलह सौ का गुणनखंड करेंगे आप तो क्या आएगा, देखो दो अट्ठे सोलह डबल जीरो, दो चौको आठ डबल जीरो, दो दूनी चार डबल जीरो, दो कम दो डबल जीरो, दो पंचे दस एक जीरो, फिर दो दूनी चार और दो पंचे दस, फिर पाँच से काटेंगे पचम पच्चीस, पाँच कम पाँच, ठीक है। क्या आया, दो और केवल पाँच है इसमें, यानी कि ये शांत है, ठीक है। क्या है ये, शांत है। तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, यहाँ पर लिखेंगे पंद्रह बटे सोलह सौ बराबर पंद्रह बटे दो कितनी बार है, एक दो तीन चार पाँच छः बार, दो की घात छः, और पाँच कितनी बार है, दो बार। लेकिन यहाँ पाँच से पंद्रह कट रहा है तो आप काट दीजिए, पाँच तीन पंद्रह, तो आपका क्या बचेगा, तीन बटे दो की घात छः गुणे पाँच, ठीक है। तो यहाँ पर दो पाँच तो ऑलरेडी है ही है, काटने के बाद भी अपनी किस्मत सही है, ठीक है। तो आपका ये शांत है। तो आप यहाँ पर क्या लिखेंगे, अतः, अतः जो आपका सोलह सौ है वो किस रूप का है, दो की घात छः गुणे पाँच की घात एक, यानी कि दो की घात एन गुणे पाँच की घात एन के रूप का होने के कारण यह संख्या कैसी होगी, शांत होगी। कैसी होगी, शांत होगी। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मिटा लेते हैं। अब समझाएंगे। अब पांचवा क्वेश्चन क्या है, उनतीस बटे तीन सौ तैंतालीस ये है, ठीक है। तो आप यहाँ पर क्या लिखेंगे, तीन सौ तैंतालीस का यानी कि हर का गुणनखंड करने पर, तो तीन सौ तैंतालीस का गुणनखंड करेंगे तो क्या आएगा, देखो ना तीन से कटेगा ना चार से कटेगा ना पाँच से ना छः से, सीधे सात से कटेगा, ठीक है। आपको मुझे लग रहा, आपको लग रहा होगा भाई साहब सीधे कैसे बता देते हैं कि ये सात से कटेगा। ये कहलाता है विभक्त के नियम, विभाज्यता के नियम। मुझे पता है, आपको पता नहीं है, इसलिए शायद आप बता नहीं पाते हैं। आप कहेंगे तो वीडियो बन जाएगी अलग से, बहुत सरल है। तो सात तिकई सात चौको अट्ठाईस, अट्ठाईस, ठीक है, दो बचा चार छः हो गया और तिरसठ हो जाएगा, तो सतनाम तिरसठ हो जाएगा, सती सती उनचास हो जाएगा और सात कम सात हो जाएगा। तो यहाँ केवल सात सात आ रहा है, यानी कि ये अशांत है, सीधी सीधी बात है, और सात से उनतीस कटता भी नहीं है। तो यहाँ पर आप सीधे सीधे लिखेंगे डायरेक्ट भी लिख सकते हैं, आपको ये लिखने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको पता चल जाए, आपका दिमाग तेज हो जाए, कहने का मतलब है आप एक्टिव रहें 24 घंटे, तो ये लिखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमें पता है कि ये कटना नहीं है। तो यहाँ पर आप लिखेंगे जो आपका 343 है वो किस प्रकार का है, अतः लगा के कि सात की घात तीन के रूप का है, के रूप का होने के कारण यह संख्या अशांत आवृत्ति है। इस प्रकार से आप लिख देंगे। स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप। और अगला क्वेश्चन अब आपको बताते हैं। और अब हम बताएंगे आपको छठवां सवाल। छठवां क्या है? अब छठवां तो उसने पहले से ही सॉल्व कर दिया है, अपन को सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, उसने पहले ही गुणनखंड कर दिए हैं। तो आपको डायरेक्ट लिखना है कि अतः, अतः दो की घात तीन गुणे पाँच की घात दो के रूप, यानी कि पाँच की घात एन गुणे दो की घात एन के रूप का होने के कारण यह संख्या, यह संख्या शांत होगी। क्या होगी? शांत होगी। इसको आप लिख लीजिए। अब अगला क्वेश्चन आपको बताते हैं। ये तो उसने सॉल्व भी कर दिया है, ये आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है एक नंबर में, ध्यान देंगे आप, ये वेरी मोस्ट क्वेश्चन है, ठीक है। अब ये वाला देखेंगे सातवां क्या है, एक सौ उनतीस बटे दो की घात दो गुणे पाँच की घात सात गुणे सात की घात पाँच। ये आपका अशांत है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर दो पाँच तो है शांत हो जाता, लेकिन सात में सात इन्हें पाँच सात और दे दिया तो सात आ गया, तो भाई साहब अशांत हो गया, क्योंकि यहाँ पर सात से ये एक सौ उनतीस कटता भी तो नहीं है, तो काट देते हैं ना। तो यहाँ पर आप सीधे लिखेंगे अतः दो की घात दो गुणे पाँच की घात सात गुणे सात की घात पाँच के रूप का होने के कारण यह संख्या, यह संख्या अशांत या अनावसानी भी हो सकता है, क्योंकि आपके एनसीईआरटी में अनावसानी भी दे दिया है, आवृत्ति होगी। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और हम अब क्या करते हैं, क्वेश्चन को लिखते हैं, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने तीन और सवाल वो लिख लिए हैं, ये भी अपन सॉल्व करवाते हैं आठवां वाला। तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, हल, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, पंद्रह का, यानी कि हर का गुणनखंड करने पर, ठीक है, लिख लीजिए। पंद्रह का गुणनखंड कर लेते हैं तो क्या आएगा, तीन पाँच पंद्रह और पाँच कम पाँच, सबसे ज़्यादा गलती बच्चे इसी सवाल में करते हैं और इसी टाइप के में करते हैं, तो ध्यान देना है भाई साहब, बहुत बड़ी गलती करते हैं आप। सीधे आप अभी क्या कहेंगे, ये शांत है कि अशांत है? तो हम पहले से ही बता दे रहे हैं ये शांत है। तो आप कहेंगे सर जी कैसे, इसके साथ तो तीन जुड़ा हुआ है, तो यार कैसे, वही तो देखेंगे ऐसे, कैसे देखेंगे ऐसे, कैसे लिखा हुआ है छः बटे पंद्रह बराबर छः बटे तीन गुणे पाँच। तो भाई साहब तीन छः से कट तो जाता है, तीन दूनी छः, क्या है, तीन दूनी छः। देखो यही तो सवाल में लिखा हुआ है छः बटे पंद्रह, ठीक है। तो जब ये कट गया तो ऊपर क्या बचा आपका, दो बटे पाँच। तो अब केवल पाँच बचा ना, तो पाँच केवल सिंगल है तो भी शांत होता है, तो इसलिए ये शांत है। तो और सब कोई क्या बताए है इसको अशांत, तो वो उनकी गलती है, हमें क्या करना है, तो आपको यहाँ पर लिखना है अतः पंद्रह आपका किस रूप का है, पाँच की घात एक के रूप का है, अर्थात पाँच की घात एन के रूप का होने के कारण, रूप का होने के कारण, होने, होने के कारण यह संख्या, यह संख्या कैसी संख्या हो जाएगी, शांत हो जाएगी, शांत होगी। भाई साहब सब अशांत बताए हुए हैं, बहुत दुख होता है यार, ऐसी बड़ी गलती बच्चों के साथ करते रहते हैं। तो कुछ बात नहीं, अपन ने तो सही बता दिया, ठीक है, आप समझ सकते हैं सब चीज़, आप समझदार हैं। तो इसके बाद आप देखेंगे नौवां क्वेश्चन क्या है, पैंतीस बटे पचास। तो आप यहाँ पर क्या लिखेंगे, पचास का यानी कि हर का गुणनखंड करने पर, तो पचास का गुणनखंड करेंगे तो क्या आएगा, दो से कट जाएगा, दो दूनी चार, दो पंचे दस, इसी प्रकार से कटेगा, ठीक है। फिर पाँच से कटेगा, पचम पच्चीस, पाँच कम पाँच। ये बिल्कुल सरासर शांत है, क्या है, शांत है। अगर कटता भी है ना भाई साहब, कट जाएगा, क्योंकि पाँच से सात पैंतीस कटता है ना, तब भी शांत रहेगा। कैसे, देखो आप लिख लीजिए, पैंतीस बटे पचास बराबर पैंतीस, और क्या आया है, दो गुणे पाँच गुणे पाँच, पाँच से पैंतीस कट जाएगा तो क्या बचेगा, सात बटे दो गुणे पाँच, तब भी है ना शांत, इसलिए मैंने कहा था। तो यहाँ पे हो जाएगा पचास जो आपका है, अतः लगा के किस रूप का है, दो की घात एक और पाँच की घात एक, यानी कि दो की घात एन गुणे पाँच की घात एन के रूप का होने के कारण, होने के कारण यह संख्या शांत होगी। कैसी होगी? शांत होगी। इसको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, केवल आपका लास्ट में क्वेश्चन बचा हुआ है। और फिर आपके वो ए, कौन से सवाल हैं, थोड़ा वो वाले हैं, दो ठो बचे हैं, क्या कहते हैं, लैंग्वेज वाले। और लैंग्वेज वाले आपका अगर कॉन्सेप्ट हमने अपने अच्छी तरह से देखा है पिछली अभी जो हमने बताया है, तो आपसे बिल्कुल सरल है, कठिन नहीं है। ये क्वेश्चन बता रहे हैं अब सतहत्तर बटे दो सौ दस, ये बताना है आपको। तो आप यहाँ पर क्या लिखेंगे, 210 का गुणनखंड करने पर, तो यहाँ पर लिखेंगे 210, दो कम दो, दो पंचे दस। हमेशा याद रखना है, गलती कभी नहीं करना है। क्यों नहीं करना है, कई लोग क्या करते हैं, सीधे यहाँ पर पंद्रह लिख देते हैं, लेकिन भाग न जाने की जीरो लगाई जाती है। तो दो पंचे दस, तो भाई साहब दो से नहीं कटना है, तो काय से कटेगा, तीन से कटेगा क्या, तीन त्रिका नौ, तीन पाँच पंद्रह, बिल्कुल तीन से कटेगा। तो तीन त्रिका नौ, तीन पाँच पंद्रह, ठीक है। तो फिर तीन से कटेगा, नहीं कटेगा तो पाँच से कटेगा, पाँच सती पैंतीस, सात कम सात। तो यहाँ पर आपको क्या लिखना है, सतहत्तर बटे दो सौ दस बराबर सतहत्तर बटे दो गुणे तीन गुणे पाँच गुणे सात, सात से सतहत्तर कट जाएगा, ठीक है। तो क्या आएगा यहाँ पर आपका, ग्यारह बटे दो गुणे तीन गुणे पाँच। तब भी आसान है, क्यों, क्योंकि साथ में तीन भी लगा हुआ है। माइक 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 बच्चा, हाँ ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे तीन आपका आ गया, तो ये आसान है, तो आप क्या लिख देंगे, ये अशांत है, ठीक है। तो जिस प्रकार से मैंने अभी आपको बताया है, तो यहाँ देख सकते हैं ये वाले सवाल खत्म हो चुके हैं। अब आपके बचे हुए हैं कौन से, दूसरा क्वेश्चन क्या है, ऊपर दिए गए प्रश्न में उन परिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसारों को लिखिए जो शांत है। यानी कि ये हमने जितने भी दस सवाल लगाए हुए हैं जिनमें शांत निकला है, उनको हमें दशमलव प्रसार में बदलना है। एक सवाल आपको बताए दे रहे हैं क्योंकि ये कभी ना आते हैं और सरल भी हैं। देखो आपको अभी समझ में आ जाएगा कैसे, देखो एक सवाल ही में आपको समझ में आ जाएगा क्या कह रहा है वो आपसे। जैसे ये आपका कैसा था, ये वाला शांत था छः बटे पंद्रह, शांत है ना ये, अभी अभी अपन ने चेक किया है। तो इसका कह रहा है दशमलव प्रसार निकालिए, कैसे, वो कह रहा है आपसे इस प्रकार से भाग दे दीजिए, भाग नहीं जाएगा, जीरो दशमलव लगाएंगे, यहाँ पे जीरो आएगा, पंद्रह चौको साठ, कट गया पूरा पूरा। तो यहाँ पर इसका दशमलव प्रसार यानी कि आंसर आपका क्या हो जाएगा, जीरो दशमलव चार। अब जितने भी शांत हैं इस प्रकार से भाग दे लीजिए, आपके आंसर आ जाएंगे, ठीक है। तो अब हम आपके जो लास्ट क्वेश्चन बचे हुए हैं वो आपको बताएंगे, ठीक है, बिल्कुल सरल है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तीसरा सवाल हम पढ़ रहे हैं, किताब में बगल में लग जाएगा कि कुछ वास्तविक संख्याओं के दशमलव प्रसार नीचे दर्शाए गए हैं। अब वास्तविक, कुछ वास्तविक संख्याएं, जितनी भी आप कक्षा दसवीं में पढ़ेंगे सब वास्तविक संख्याएं ही हैं। वास्तविक संख्याएं क्या हैं, उसमें सब आ जाती हैं, परिमेय, अपरिमेय, पूर्णांक, प्राकृतिक, पूर्ण सभी आ जाती हैं। और एक काल्पनिक संख्याएं होती हैं जो वास्तविक संख्याएं में नहीं होती हैं। काल्पनिक संख्याएं ग्यारह में है। काल्पनिक संख्याएं जैसे माइनस दो रूट के अंदर, माइनस रूट तीन इसके अंदर, तो ये कहलाती है काल्पनिक संख्याएं। ये कक्षा दसवीं में सॉल्व नहीं होगा, केवल वास्तविक संख्याएं बताई गई हैं। ये कक्षा ग्यारहवीं में जब आप पढ़ेंगे मेरे साथ तो आप सीख लेंगे, ठीक है। तो प्रत्येक स्थिति के लिए निर्धारित कीजिए कि यह संख्या परिमेय संख्या है, यानी कि जो नीचे उदाहरण दिए गए हैं तीन ठो बगल में लगे होंगे, इनमें आपको बताना है कौन सी संख्या परिमेय संख्या है या नहीं, यानी कौन परिमेय है कौन अपरिमेय है, आपको ये बताना है। और <coughs> और कह रहा है यदि यह परिमेय संख्या और p बटे, यानी कि यह परिमेय संख्या है, क्या कह रहा है, यदि ये परिमेय संख्या है तो इसे p बटे q के रूप का है, तो परिमेय संख्या होगी तो अपन इसे p बटे q के रूप में तो लिख ही सकते हैं। तो कह रहा है अगर अपन इसे p बटे q के रूप में लिख सकते हैं तो q के अभाज्य गुणनखंड के बारे में आप क्या जानते हैं, यानी कि जब आप ये परिमेय संख्या हो जाएगी, सिद्ध कर दिया कि ये परिमेय संख्या है, तो जो इसका q है इसके आप अभाज्य गुणनखंड के बारे में क्या कह सकते हैं, आपको अपनी तरफ से बताना है, ठीक है। तो पहला सवाल लिखते हैं और आपको समझाते हैं। बिल्कुल सरल है, आपको लगेगा कि यार ये इतने सरल थे, हम तो मानते थे बहुत कठिन, क्योंकि आपको इसका कॉन्सेप्ट पता नहीं रहता था, आप रट के जाते थे कि ये ये होता है, ठीक है। क्या क्या कहते थे आप, ये होता है, रट के चले जाते थे, लेकिन आज तक आपको समझ में नहीं आया। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, यही सवाल है ना, बिल्कुल सही, ठीक है। इसका आपको सबसे पहले बताना है कि ये परिमेय है कि अपरिमेय है। तो सबसे पहले आपको ये देखना होगा क्या ये शांत है कि अशांत है। तो आप कहेंगे ये संख्या शांत है। क्या है? शांत है। शांत क्यों है? क्योंकि यहाँ पर ना डॉट डॉट लगा हुआ है ना ऊपर बार लगा हुआ है, तो ये कैसी संख्या हुई? शांत। और आपको पता है शांत हमेशा परिमेय संख्या होती है, मैंने चिल्ला चिल्ला के आपको बताया था। तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे? अतः अतः शांत संख्या का दशमलव प्रसार, दशमलव प्रसार हमेशा परिमेय संख्या होता है, परिमेय संख्या होता है, जिसे हम p बटे q के रूप में लिख सकते हैं। ठीक है, ये आपने इतना लिख दिया, आपने प्रमेय बता दिया किस आधार पर है, ये शांत संख्या है। अब वो कह रहा है अगर ये प्रमेय है तो इसका जो क्यू है, इसका अभाज्य गुणनखंड के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं। देखो अभी हम कहेंगे तो आप यहाँ पर लिखेंगे अतः, अतः क्या लिखा हुआ है, तैंतालीस दशमलव एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। ठीक है, अब इसका क्यू क्या हो जाएगा, अगर इसका अपन दशमलव हटाना चाहें तो बटे में क्या आएगा, जितनी दशमलव के बाद संख्या होती है नीचे उतने जीरो आ जाते हैं ना, तो ये चार, तो ये पाँच, नौ जीरो आ गए ना। तो इसे अब आप, आप देख सकते हैं ये पी बटे क्यू के रूप का बन चुका होगा। ठीक है, अब ये दशमलव हटा दीजिए, सीधे हो गया तैंतालीस एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। अगर अच्छी ना लग रहा हो तो लो, दशमलव तो अपन ने हटा ही दिया है। तो ये आपका पी बटे क्यू के रूप में लिख चुका है। अगर इसका आप गुणनखंड निकालेंगे, अगर इसका आप अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो क्या आएगा, दो की घात एन गुणे पाँच की घात एन के रूप का ही आएगा। आप भाग देकर देखेंगे दो की घात एन, वो दो की घात नौ और पाँच की घात नौ आएगा जब आप इसका गुणनखंड करेंगे, क्योंकि यहाँ पर हम करेंगे तो पूरा बोर्ड भर जाएगा, दूसरा बोर्ड खरीदना पड़ेगा। ठीक है, तो इसका यही आएगा। तो आप समझ गए ना प्रमेय क्यों, अगर प्रमेय है तो ये दो गुणे पाँच के नौ है, तो इसलिए तो ये शांत है। अगर इसके अलावा यहाँ पे तीन आ जाता ना तो ये शांत कैसे होता, शांत वही संख्या होती है ना जिनके दो गुणे पाँच के रूप का होता है, उनके गुणनखंड में दो और पाँच होता है, इसलिए तो ये शांत है। ये कहलाता है लॉजिक। तो आप क्या लिख देंगे यहाँ पर, अतः, ठीक है, अतः एग्जाम्पल लिख देंगे, फिर लिखेंगे अतः, यहाँ पर दोबारा से लिखेंगे अतः यह है, अतः, अतः इसे, अतः क्यू का अभाज्य गुणन खंड करने पर, करने पर हमें, हमें दो गुणे पाँच आप इस प्रकार से लिख दीजिए और फिर कोष्टक में लिख दीजिए दो की घात एन गुणे पाँच की घात एन के रूप का मिला है। आंसर या प्रूव इट. ये आपका हो गया। इसको आपको क्या करना है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बिल्कुल राइट है, आपके एक भी नंबर नहीं कटवाएगा। तो यहाँ पर अब, अब पहले अपन स्याही डालते हैं, मार्कर में कमजोर दिखने लगा होगा, ठीक है, तो पहले अपन स्याही डालते हैं। तो भाई साहब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि दूसरा सवाल आपका ये है, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पे पुनरावृत्ति नहीं हो रही है, यहाँ पर आपका गैप बढ़ता ही जा रहा है जीरो का। यहाँ पे पहले एक बार है, फिर दो बार है, फिर तीन बार है, चार बार है। ऐसा कहाँ होता था, अशांत में होता था और अशांत अनावर्ती में होता था। अब अनावर्ती में क्यों, क्योंकि यहाँ पे पुनरावृत्ति नहीं हो रही है और आवृत्ति में तो पुनरावृत्ति होती थी ना, एक ही संख्या की या कई संख्याओं की एक साथ, तो यहाँ पर तो ऐसा हो नहीं रहा, यानी कि ये अशांत अनावर्ती है। तो सबसे पहले आप ही लिखेंगे यहाँ पर अतः हल लगा के, हल लिखेंगे यहाँ पर अतः हल, अतः हल लिखेंगे, अतः करेंगे, अतः यह संख्या अशांत अनावर्ती होने के कारण, होने के कारण यह संख्या अपरिमेय होगी। हमने बताया था ना, अशांत अनावर्ती संख्या हमेशा अपरिमेय संख्या होती है। क्या होती है? अपरिमेय संख्या होती है, अपरिमेय संख्या होगी। ठीक है, ये आंसर हो गया। अब हमने क्या बताया, परिमेय संख्या होगी। अगर ये परिमेय होती तो हम नेचुरल सॉल्व करते। अब उसने कहा है अगर परिमेय है तो सॉल्व करना है, तो अपरिमेय है तो नहीं करना है, तो इतना ही होगा। इसको आप उतार लीजिए, ठीक है, उतार लिया, बढ़िया है। अब हम आपको क्या बताएंगे, तीसरा क्वेश्चन और बचा हुआ है, वो थोड़ा सा कठिन माना जाता है बच्चों के लिए क्योंकि थोड़ा सा चस्पीदा सा है, वो उसमें बच्चे घूम जाते हैं, लेकिन आप नहीं घूमेंगे क्योंकि आप शुरू से वीडियो देख रहे हैं। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तो इसके ऊपर लगा हुआ है इसमें बार। अब देखो, जो डायरेक्ट ये सवाल देख रहा होगा उसको नहीं झपेगा, झपेगा झपेगा, लेकिन उतना नहीं झपेगा जितना आप लोगों को झप रहा होगा जो शुरू से देख रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे कि ये संख्या आपको कैसी लग रही है। सबसे पहले कहेंगे आप अशांत, क्योंकि यहाँ पर बार लगा हुआ है। अब आपसे पूछा जाए कि अशांत के संग ये आवृत्ति है कि अनावर्ती है, तो आप क्या कहेंगे, आवृत्ति है, क्योंकि यहाँ पर एक से नौ तक की संख्याएं बार बार रिपीट होंगी। यहाँ पर कोई गैप नहीं बढ़ता कि यहाँ पे पहले एक से नौ तक था, फिर यहाँ पे एक से दस तक होगा, फिर एक से बीस तक होगा, ऐसा नहीं है। यही संख्या बार बार आ रही है, यानी कि ये आवृत्ति है। तो ये क्या है, परिमेय संख्या होगी अशांत में। अब ये अशांत आवृत्ति है तो कैसी होगी, परिमेय होगी, क्योंकि मैंने आपको पहले बताया था। तो आप लिखेंगे यहां पर हल में अतः लगा के, अतः यह संख्या, यह संख्या क्या होगी, यह संख्या अशांत, अशांत आवृत्ति होगी। अब कई लोग कहेंगे सर अशांत में तो अपरिमेय हो जाता है, लेकिन भाई साहब अशांत आवर्ती है तो परिमेय होगी ना। कैसे, यह संख्या अशांत आवृत्ति होने के कारण, होने के कारण, कई लोग ने ऐसी परिभाषा पढ़ी है ना कि अपरिमेय संख्याएं अशांत होती हैं, ऐसा नहीं है भाई साहब। परिमेय और ऐसी परिमेय और अपरिमेय संख्याएं जिनका शेषफल भाग देने पर जीरो ना आए, उन संख्याओं को भाई साहब अशांत कहते हैं। ऐसा तो किसी ने कहा ही नहीं है कि डायरेक्ट अपरिमेय संख्या। तो होने के कारण यह संख्या यह संख्या कैसी होगी? परिमेय संख्या होगी, परिमेय संख्या होगी। ठीक है, तो इस अगर ये परिमेय है तो इसे अपन पी बटे क्यू के रूप में लिख सकते हैं। अब क्यू का अभाज्य गुणनखंड के बारे में हम क्या समझते हैं बताएंगे अभी। तो यहाँ पर लिखेंगे अब, अब क्यू का अभाज्य गुणनखंड करने पर हमें क्या मिलेगा। देखो अभी हम इसका अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो बहुत बड़ा हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देखो अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो क्या आएगा, दो पाँच तो आना संभव है। ठीक है, क्यों आएगा? क्योंकि जब आप इसका दशमलव हटाएंगे नीचे कुछ ना कुछ आएगा, दो पाँच तो आएगा। लेकिन ये अशांत है, तो अशांत में आपको पता है शांत में क्या होता था, दो और पाँच आता था। अशांत में क्या है कि आपका दो पाँच भी आ सकता है और साथ में अगर तीन चार पाँच कुछ भी लगा हो तो वो अशांत बन जाता है। तो इसमें क्या होगा, दो पाँच तो आएगा ही आएगा और कोई संख्या भी ऐड हो जाएगी। क्या हो जाएगी, ऐड हो जाएगी, इसलिए तो अशांत हो जाता है। तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर, क्यू का अभाज्य गुणनखंड करने पर हमें दो की घात एन गुणे पाँच की घात एन के अतिरिक्त, अतिरिक्त कोई अन्य संख्या भी मिलती है। ये है भाई साहब इसका राइट आंसर। कई लोग भाई साहब सीधे लिख रहे हैं कि दो और पाँच के रूप होने के कारण क्यू का अभाज्य गुण। सो आप क्या लिखेंगे, क्यू का अभाज्य गुणनखंड करने पर हमें दो की घात एन गुणे पाँच की घात एन के अतिरिक्त कोई अन्य संख्या भी मिलती है। ये इसका राइट आंसर है। इसको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और आपको बता दिया जाए हमारा टारगेट है ढाई महीने में दसवीं की मैथ खत्म करना। और एमपी बोर्ड कोई के भी बोर्ड हो, दो हज़ार जो चौबीस या पच्चीस में जो आपकी परीक्षाएं होंगी, जो परीक्षाएं होंगी उसमें आप टॉप मारेंगे जब आप अभी से तैयारी करेंगे, क्योंकि यहाँ पे कॉन्सेप्ट बता रहे हैं हम और फिर आपको सवाल बता रहे हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को दबा लेना जैसे ही वीडियो आएगी, क्योंकि हम वीडियो बिल्कुल नए तरीके से बना रहे हैं। ठीक है, तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।